आज हम बात करने जा रहे हैं दिव्य दस मुख्य रुद्राच की दस मुख्य रुद्राच भगवान विष्णु का प्रदीख दसावतार कहा गया है भगवान विष्णु को बार बार उन्होंने प्रिथ्वी पर जन्म लिया है आशुरी शक्तियों के विनास के लिए और सज्जनों की रच्छा के लिए तो दस मुख्य रुद्राच पर भगवान विष्णु का अध्रिपत्य माना जाता है स्वामित तो है उनका इसलिए दिभ दस मुख्य रुद्राच जो भी व्यक्तिधारण करता है उस पर किसी न किसी रूप में भगवान विष्णु की क्रिपाव बनी हुई ही रहती है उसके शत्रूं के नास के लिए भगवान विष्णु स्वयम किसी ने किसी रूप में आ करके उसकी रख्षा करते हैं चाहे कैसा भी सत्र उसके सामने क्यों न आ जाए उसका बिनास नशित है वह अपने सत्र के बारे में अगर सोच ले तो सत्र उसका तत्काल नत्मस्तक होगा या उसके सामने से हट जाएगा यदि उसके गले में दिब दस मुखी रुद्राक्ष है तो दूसरी बात यह है कि भगवान विश्णू का स्वामित होने के कारण दस मुखी दिब रुद्राक्ष धरंट करता के पास लक्षमी अपने आप चल कर आती है चाहे वो नौकरी करता हो ब्यापार करता हो या अन्य किसी प्रोफेशन हो किसी भी काम से वो पैशा कमाने के कोशिस करता हो उसे पैशा कमाने के जरिये अलग-अलग मिलते रहते है उसको आइडिया मिलता रहता है उसका ध्यान इस तरफ जाता है जहां से उसे पैशा मिल सके क्यूंकि मा लक्ष्मी भगवान विष्णू के समीप रहना चाहती है तो ब्यक्ति के उपर मा लक्ष्मी की भी क्रिपा बनी हुई रहती है दस मुखी दिव्यरुद्राक्ष के धारन करता के पास तो अब ये मैं बता देना चाहता हूँ आपको आप समझे इस बात पो कि जहां भगवान विष्णू रहते हैं मा लक्ष्मी वहीं रहती है तो दस मुखी दिव्यरुद्राक्ष के धारन करता के उपर भगवान विष्णू की क्रिपा जब होगी तो मा लक्ष्मी की क्रिपा अपने आप होती ही जाएगी और ब्यक्ति को चोतरफा चारों तरफ से धन आगमन के रास्ते मिलते जाएगे उसका अगर कर्ज होगा तो वो मिटता चला जाएगा यदि उसका पैसा कहीं बकाया होगा कहीं बाकी होगा मार्केट में फस गया होगा या पैसे का लेन देर उसने किया होगा जिसकी वज़े से वो परिशान हुआ होगा उसमें भी उसे रास्ता मिलता चला जाएगा और वह धीरे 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 अपनी जिन्दगी में सुधार ला सकता है कम्यों को पूरी कर सकता है और धनार्जन कर सकता है जिससे उसका परिवार उसके साथ खुशहाली भरी जिन्दगी जी सकता है अपनी कीर्ती और एश्वर को दसों दिशाओं में फैलाने और दसों दिशाओं से भगवत कृपा प्राप्त करने के लिए और लोगों में अपरम पार इसने फैलाने के लिए दस मुखी दिविरुद्राक्ष धारण करें दस मुखी दिविरुद्राक्ष प्राप्त करने के लिए संस्थान में संपर्क करें संस्थान महज लागत मुल्य पर इसे उप्लाप्त कराता है तो सोनी जै दस मुखी दिविरुद्राक्ष किन किन लोगों को धारन करना चाहिए दस मुखे दिव्य रुद्राक्ष जैसा कि हमने बताया कि भगवान विष्णों की कृपा का प्रतिक है मा लक्षमी की कृपा बनी रहती है दस मुखे दिव्य रुद्राक्ष के धारण करता के ऊपर तो आर्थिक तंगी से जूज रहे बैक्ति को कर्ज में डूबे हुए बैक्ति को धन की इक्षा रखने वाले बैक्ति को कर्ज में डूबे हुए बैक्ति को क्योंकि उसकी बुद्धी खराब हो जाती है उसे समझ में आता कि धन प्राप्त करने के लिए, धन कमाने के लिए कौन सा उपाय किया जाए, किस प्रकार का उपाय किया जाए, वो जितने भी उपाय करता है, वो विफल होता रहता है, क्योंकि एक कहावत है कि हारा हुआ जुआरी ज्यादा खेलता है, तो गलत जगहों पर पर रिस्क लेता है गलत जगहों पर खत्रे उठाता है और उसकी वज़े से वो परिशान रहता है तो समय पर सदबुध्य आने के लिए समय पर धन मिलने के लिए कर्ज से मुक्ति के लिए धनों पारजन के लिए किसी भी प्रकार के व्यापार में सफलता के लिए नौकरी कर आये ब्यक्ति उसमें पदोर्नती के लिए ऐसी किसी भी जगह पे जहां से धन का संबंधाता हो सभी ब्यक्तियों को दिव्य दस मुखिर उद्राक्ष जरूर धारन करना चाहिए इससे उसके ब्यक्तिकत नीवन में सफलता तो मिलेगी नाम और यस केर्टी भी फैलेगी ब् इक्षा जहां से उठती है और जहां होता है काम उन दोनों को एक दूसरे से जोड़ देता है दस मुखिर उद्राक्ष इसलिए किसी भी कारे को सोचना और उसको पूरा करना दोनों के लिए जरूरी है दिव्य दस मुखिर उद्राक्ष धारन करने वाला ब्यक्ति जो सोचत वो पूरा कर लेता है। इसके पीछे और एक रहस्यवरी बात बताता हूं कि जब आदमी किसी कारे को सोचता है और वो पूरा नहीं कर पाता तो धीरे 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 वो मानशिक रूप से बिक्षिप्त रहने लगता है। चारिरी क बीमारी का कारण बन जाते हैं। और ऐसे में उसके परिवार के लोग सोचते हैं कि हमारे घर के मुख्या को, हमारे घर के देखने वाले को क्या ऐसी क्या बात हो गई जिसके कारन proximity रहने लगाएं और इसका कारण किसी को समझ में नहीं आता है। और कारण यह है कि करना कुछ चाहता है होता कुछ है करने कहीं कुछ गयाता सुबह निकलता है आदमी किसी काम से शाम तक पहुंचता है किसी काम को करके इसके बीच की जो कड़ी है उसको जोडने का काम दिब दस मुखे रुद्राक्स बहुत ही अच्छे तरीके से करता है जि प्रफच्ति अपनी जिंदगी को कुशहाल बना लेता है और एक दिशा में चल पड़ता है और कहते हैं कि जब आदमी को दिशा मिल जाती है तो उसकी दसा दीरे-दीरे संभल जाते है और जीवन में एक चरम और कर्षवर पहुंचता है और उसकी दुनिया बड़ी आशान हो लिए और लोगों में अप्रम पार इसने फैलाने के लिए दस मुखी दिव्विरुद्राक्ष धारन करें दस मुखी दिव्विरुद्राक्ष प्राप्त करने के लिए संस्थान में संपर्क करें संस्थान महज लागत मुल्य पर इसे उप्लाप्त कराता है सोनी जी आप ज ब्यक्ति किसी भी मुसीबत में फसा हुआ हो, चाहे हो कोर्ट के चहरी हो, पार्टनर्शिप का बिवाद हो, नौकरी में समस्या हो, पदोन्नती की समस्या हो, या किसी भी पती पतनी के बीच बिवाद जो चल रहा है, वो है कोर्ट के चहरी तक बात चली गई हो, मुकदमा तक इसमें अपने पक्ष में फैसला करने के लिए किसी भी प्रकार के मुकदमे में अपने पक्ष में फैसला करने के लिए दोनों के बीच तलात की नौबत को खत्म करना या दोनों को जोडने के लिए किसी भी उद्देश को लेकर के आप दिब्यदस मुखी रुद्राश धारन क कर सकते हैं क्यूंकि माता लक्षमी भी इसका प्रतीक हैं और किसी भी ब्यक्ति की जब उल्जने बढ़ती हैं आपको मैं बताऊं कि विवाद तीन बातों को ले करके होता है पहले से कहा जा रहा है जर, जोरू और जमीन जमीन को लेके मुकदमे होते हैं इस्त्री को ले करके होते हैं किसी भी प्रकार के विवाद को खत्म करने की ताकत रखता है दसमुखी रुद्राक्ष और ऐसे में जब व्यक्ति दिव्य दस मुख्य रुद्राक्ष धारन करता है तो उसके उपर भगवान विश्णू और माता लच्षमी की कृपा और उसको सद्वुद्धी मिलती है कि वह किस दिशा में जाए क्योंकि हमने पहले भी का आभी भी कह रहा हूं कि व्यक्ति को यदि दिशा मिल जाती है तो उसकी दसा सुधर जाती है और व्यक्ति अपनी जिन्दगी बहुत अच्छे तरीके से जीने लगता है सोनी जी कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें काम के सिलसिले में घर से बाहर रहना पड़ता है एक दो दिन हफते भर तो उनके घर वाले बहुत चिंतित रहते हैं कि कुछ अन्होनी न हो जाया उनके साथ तो क्या ये दस मुखी दिव्य रुद्राक्ष वो उनको धारन करना चाहिए मतलब कि क्या उनके लिए लाबदायक हो बहुत लाबदायक है और आपका सवाल बहुत अच्छा है चिंतित होना भी स्वाभाविक है किस ब्यक्ती के साथ किस पल कौन सी घटना घटेगी ये किसी को नहीं पता है लेकिन ये जरूर होना चाहिए बैक्ति के अंदर कि हमारे साथ कोई अन्होनी न हो उसके लिए सुरक्षात्मक दृष्टिकोर अपनाना चाहिए अब मैं बताता हूँ कि बहुत से लोग अपने लक्षे को पूरा करने के लिए टार्गेट को पूरा करने के लिए कंपनी में काम करते हैं उनके उपर टार्गेट रहता है या तुद का ब्यापार करते हैं उस ब्यापार में ज्यादा धन दौलत प्राप्त करने के लिए वो उसमें होता क्या है कि वह अपने काम के सिलसिले में जब बाहर जाते हैं इसे मैं करम वाइज आपको बता रहा हूँ कि जब काम के सिलसिले में बाहर जाते हैं तो किसी आफिस में जाते हैं आफिस में चार लोग बैठे हुए है या दो लोग बैठे हुए या अखेला जिस बै आचित शुरू होती है तो वह ब्यक्ति नकारात्मक ता लिये हुए बैठा है तब इस ब्यक्ति के उपर जो बाहर गया हुआ है जिसके बारे मैं आपने चरचा की ये ब्यक्ति बैठता है अगर सामने वाला ब्यक्ति पावर्फुल है तो उसका असर इसके उपर पढ़ जाता ब्यक्ति को दस मुख्य रुद्राक्ष धारण कर लेना चाहिए ताकि अगल बगल बैठा हुआ कोई भी ब्यक्ति सफर में हो या किसी आफिस में हो कहीं भी कोई भी बैठा हो उसका असर आपके उपर नहीं आएगा जैसे कहीं भी गया हुआ ब्यक्ति, मजबूरी में कहीं भी उन्हें खाना खाना पड़ सकता है, कहीं भी सोना पड़ सकता है, घर से किफिन ले गया है, तो भी कहीं बैट करके खाएगा, वहां की जमीन नतारात्मक हो, वहां का वातावरम नतारात्मक हो, उस भोजन का भी पूरा प आपने बहुतों को कहते 정도 होगा, बहुतों कहते हैं कि मैं रात को वहां गया था, वहां शुया था, रात बर नीद नहीं आई, उसका कारण ये की है, शरीर आपकी है, नीद घर में आती है तो वहां भी आनी चाहिए, क्योंकि शरीर की क्रिया तो आप ही किया लेकिन नहीं जब कहीं भी जमीन दूसित हो नेगेटिव हो वहां से नकारात्मक उर्जा निकल रही हो उस बिस्तर से नकारात्मक उर्जा निकल रही हो तो कभी भी आपको नीद नहीं आ सकता ऐसे में तमाम समय में अपने आपको positive बनाये रखने के लिए शकारात्मक उर्जा से ओत प्रोत रहने के लिए आपके अंदर एक willpower confidence डेवलप करने के लिए ऐसे ब्यक्तियों को हमेशा दस मुखी दिवरुद्राक्ष धारन करना ही चाहिए ताकि वो सुरक्षित रह सके और उनके परिवार वालों की जो चिंता है जिसके बारे में आपने कहा वो चिंता मिट सके मन का भै मिट सके और उस ब्यक्ति को भी ये लगे कि हमारे साथ कुछ हमारे साथ भगवान विष्णू और मालक्ष्वी की कृपा बनी हुए हमारा टार्गेट भी पूरा होगा और हम सुरक्षित रहेंगे अपनी कीर्ति और एश्वर को दसों दिशाओं में फैलाने और दसों दिशाओं से भगवत कृपा प्राप्त करने के लिए और लोगों मैं अप्रम्पार इसने फैलाने के लिए दस्वुखी दिव्विरुद्राक्ष धारण करें 10 मुखी दिवीरुद्राक्ष प्राप्त करने के लिए संस्थान में संपर्क करें त counterpart महज लागत मुल्य पर इसे उपलिभ कराता है